हेलो दोस्तों, आज के इस लेख में मैंने हिंदी व्याकरण के अंतर्गत हिंदी भाषा में उच्चारण संबंधी अशुद्धियाँ और उनका निराकरण के संबंध में आपको कुछ जानकारी देना चाहता हूँ। दोस्तों, इस लेख को प्रारंभ से अंत तक अवश्य पढ़ें। ये लेख आपके लिए काफ़ी लाभकारी सिद्ध होगा और आपको उच्चारण संबंधी अशुद्धियाँ और उनका निराकरण कैसे करें, इस संबंध में विस्तृत जानकारी मिलेगी। तो आइए शुरू करते हैं। शुद्ध भाषा लिखने पढ़ने में शुद्ध उच्चारण का बहुत महत्व है। हिंदी में वर्तनी की जो अशुद्धियाँ पाई जाती हैं, उनका एक प्रधान कारण अशुद्ध उच्चारण है। तो आइए दोस्तों, इसको अच्छी प्रकार से समझने का प्रयास करते हैं। वर्तनी संबंधी सामान्य अशुद्धियाँ। यहाँ ऐसे शब्दों के उदाहरण दिए जा रहे हैं जिनके उच्चारण में प्रायः अशुद्धि होती है। फर्स्ट, ह्रस्व स्वर के स्थान पर दीर्घ तथा दीर्घ स्वर के स्थान पर ह्रस्व स्वर का प्रयोग। तो दोस्तों, हम लोग पढ़ते समय ये बहुत सारी गलतियाँ करते हैं कि आ के स्थान पर आ, ई के स्थान पर ई, उ के स्थान पर उ का प्रयोग करते हैं, जबकि ये उच्चारण संबंधी बहुत बड़ी गलती होती है। अतः दोस्तों, इसको हम कुछ आगे उदाहरणों के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, आपके बाईं तरफ अशुद्ध शब्द और दाईं तरफ उसका शुद्ध रूप दिया गया है। पहला शब्द है आधीन। तो दोस्तों, आधीन का शुद्ध रूप है, शुद्ध शब्द है अधीन, अधीन। दावात, दावात का शुद्ध रूप है दवात। आहार, आहार का शुद्ध वर्तनी है आहार। इसी प्रकार से आगामी, आगामी का शुद्ध उच्चारण, शुद्ध वर्तनी होती है आगामी। तो बच्चों, इनको अच्छे प्रकार से समझने का प्रयास करें। आगे दोस्तों है मुनि। मुनि शब्द गलत है, इसका शुद्ध रूप होता है मुनि। कवि, कवि अशुद्ध शब्द है, इसका शुद्ध रूप होता है कवि। परीक्षा, परीक्षा का शुद्ध रूप होता है परीक्षा। दिवाली, दिवाली का शुद्ध रूप होता है दिवाली। तो दोस्तों, इसी प्रकार की मात्राओं की अशुद्धियों को आपको ध्यान रखना है।
इसी प्रकार से शून्य, शून्य का शुद्ध रूप होता है शून्य। पूर्व, पूर्व का शुद्ध रूप होता है पूर्व। साधु, साधु का शुद्ध रूप होता है साधु। पशु, पशु का शुद्ध रूप होता है पशु। तो दोस्तों, हमको इसी प्रकार की अशुद्धियों को समझना है और इनको शुद्ध करके शब्दों को बोलने का प्रयास करना है या अभ्यास करना होगा। अगला है सेकंड, नासिक व्यंजन संबंधी अशुद्धियाँ। तो दोस्तों, ये भी बहुत ही महत्वपूर्ण है। इसमें हमको नासिक व्यंजन संबंधी अशुद्धियों को अच्छी प्रकार से समझना है और उसके पंचमाक्षर पर विशेष रूप से ध्यान देना है। पहला शब्द है गणना। इसका शुद्ध रूप होता है बच्चों गणना। टिप्पणी, टिप्पणी का शुद्ध रूप होता, शुद्ध शब्द होता है टिप्पणी। गणेश, गणेश का शुद्ध रूप होता है गणेश। प्राण, प्राण का शुद्ध रूप होता है प्राण। थर्ड, अल्प प्राण और महाप्राण संबंधी अशुद्धियाँ। तो दोस्तों, अल्प प्राण और महाप्राण संबंधी अशुद्धियों को हम अच्छे प्रकार से समझने का प्रयास करेंगे और आगे दिए हुए शब्दों को शुद्ध प्रकार से उच्चरित करेंगे। पहला शब्द है श्रेष्ठ। श्रेष्ठ का शुद्ध वर्तनी होती है श्रेष्ठ। इसी प्रकार से मक्खी का होता है मक्खी। विशिष्ट, विशिष्ट का शुद्ध रूप है विशिष्ट। अभीष्ट, अभीष्ट का शुद्ध रूप होता है अभीष्ट। तो इस प्रकार की वर्तनी संबंधी अशुद्धियों को समझने का प्रयास करें और अपने आप में शुद्ध उच्चारण के साथ बोलने का प्रयास करें। फोर, वा और बा की अशुद्धियाँ। हिंदी भाषा में अधिकतर हम लोग वा और बा अक्षर की अशुद्धियों को करते हैं। इनसे शुरू होने वाले शब्दों को हम शुद्ध रूप से कैसे बोलें, उनका शुद्ध उच्चारण और शुद्ध वर्तनी कैसे करें, आइए आगे कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझते हैं। पहला शब्द है पूर्व। दोस्तों, पूर्व शब्द का शुद्ध रूप होता है पूर्व। इसकी शुद्ध वर्तनी होती है पूर्व। वन, वन की शुद्ध वर्तनी होती है वन। वर्षा, वर्षा का शुद्ध उच्चारण होता है वर्षा। वैदेही, वैदेही का शुद्ध रूप है वैदेही।
फाइव, सा सा और सा संबंधी अशुद्धियाँ। इस प्रकार इन तीनों अक्षरों को तालव्य सा, मूर्धन्य सा और दंती सा को समझने का प्रयास करेंगे और इनके उच्चारण पर विशेष रूप से ध्यान देंगे। पहला शब्द है अशोक। अशोक का शुद्ध रूप शुद्ध उच्चारण करते हैं अशोक। इसकी शुद्ध वर्तनी होती है अशोक। शाखा, शाखा का शुद्ध रूप है शाखा। संकट, संकट का शुद्ध रूप होता है संकट। पुष्प, पुष्प का शुद्ध रूप होता है पुष्प। तो बच्चों, इस प्रकार इन गलतियों को जो कि आप अधिकतर कर देते हैं, इनको अच्छे प्रकार से सीखने और समझने का प्रयास करें। सिक्स, हिंदी भाषा में छा और छा संबंधी अशुद्धियाँ, क्योंकि इन अक्षरों की शुद्ध वर्तनी बोलने में हम लोग गलती कर देते हैं। आइए कुछ उदाहरण दिए जा रहे हैं, उनके माध्यम से हम अच्छे प्रकार से समझ जाएंगे। पहला शब्द है क्षमा। इसका शुद्ध रूप है क्षमा। नक्षत्र, इसका शुद्ध रूप है नक्षत्र। दीक्षा का होगा दीक्षा। लक्षण का शुद्ध रूप है लक्षण। तो बच्चों, इन शब्दों को आप समझेंगे तो आगे भविष्य में शुद्ध लिखने और बोलने का अभ्यास अवश्य होगा। सेवन, री और रा संबंधी अशुद्धियाँ। आइए आगे कुछ उदाहरण हैं, इनको भी समझने का प्रयास करते हैं। पहला शब्द है श्रृंगार। दोस्तों, इसका शुद्ध रूप होता है श्रृंगार। कृपा, कृपा का शुद्ध रूप होता है कृपा। ऋषि, ऋषि का शुद्ध रूप होता है ऋषि। ऋतु, ऋतु का शुद्ध रूप होता है ऋतु। तो बच्चों, इनको अच्छी प्रकार से समझ लें, क्योंकि ये परीक्षा में कई बार पूछे जाते हैं और आपसे ये गलतियां हो जाती हैं। इनको अच्छी प्रकार से समझने का प्रयास करें। एट, चंद्रबिंदु और अनुस्वार की अशुद्धियाँ। दोस्तों, हिंदी भाषा में चंद्रबिंदु और अनुस्वार की बहुत सारी अशुद्धियाँ हो जाती हैं। इनको भी हम कुछ उदाहरणों के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं।
पहला शब्द है चाँद, इसका शुद्ध रूप होगा चाँद। पाँच, पाँच का शुद्ध रूप होगा पाँच। कंगन, कंगन का शुद्ध रूप होगा कंगन। ठंडा, ठंडा का शुद्ध रूप होगा ठंडा। तो बच्चों, इस प्रकार से जो अनुनासिक अनु अनुस्वार संबंधी गलतियां होती है, इनको हम समझने का प्रयास करेंगे। नाइन, व्यंजन गुच्छों में अशुद्धियाँ। तो आइए इनको भी समझने का प्रयास करते हैं कि व्यंजन गुच्छों में अशुद्धियाँ कैसे हो जाती हैं। पहला शब्द है उज्ज्वल, इसका शुद्ध रूप होता है उज्ज्वल। कृपया, कृपया का बच्चों शुद्ध रूप लिखा जाता है कृपया। सकूल, सकूल का शुद्ध रूप है स्कूल। शुद्ध, शुद्ध का शुद्ध रूप लिखा जाता है शुद्ध। तो बच्चों, इस प्रकार की गलतियां हम लोगों से बार बार हो जाती हैं, इनको सुधारने का प्रयास करना है। टेन, स्वर और मात्राओं की अशुद्धियाँ। दोस्तों, हम लोग लिखते और पढ़ते समय कहीं-कहीं स्वर और मात्राओं की अशुद्धियाँ कर बैठते हैं। आओ इनको अच्छी प्रकार से समझने का प्रयास करते हैं। पहला शब्द है अनुग्रहीत। अनुग्रहीत का शुद्ध उच्चारण और शुद्ध वर्तनी होती है अनुगृहीत। इसी प्रकार क्षत्रिय, क्षत्रिय का होता है क्षत्रिय। वधु, वधु का शुद्ध रूप होता है वधु। इसी प्रकार मधु, मधु का शुद्ध रूप होता है मधु। इस प्रकार से हमको स्वर और मात्राओं की शुद्धता पर विशेष ध्यान देना है। इलेवन, अनावश्यक स्वर या व्यंजन जोड़ने की अशुद्धियाँ। कभी-कभी हम लोग लिखते और पढ़ते समय अनावश्यक स्वर या व्यंजन जोड़ देते हैं, जिससे हमारा शब्द अशुद्ध हो जाता है या उसका अर्थ का अनर्थ हो जाता है। तो इन चीज़ों को लिखते या पढ़ते समय हमको बहुत ध्यान रखने की आवश्यकता होती है। पहला शब्द है श्राप, ये अशुद्ध शब्द है, इसका शुद्ध रूप होगा साप। स्थिर, स्थिर का शुद्ध रूप होता है स्थिर। स्टेशन, स्टेशन का बच्चों शुद्ध उच्चारण और शुद्ध वर्तनी का शब्द होता है स्टेशन। इसी प्रकार सहस्त्र, सहस्त्र का शुद्ध रूप होता है सहस्त्र। तो बच्चों, इस प्रकार से अनावश्यक स्वर और व्यंजन की जो हम अशुद्धियाँ करते हैं, इनको सुधारें और अच्छी प्रकार से हिंदी पढ़ने का अभ्यास, लिखने का अभ्यास करें। निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी।
ट्वेल्व, इसके अंतर्गत रेप की अशुद्धियाँ। दोस्तों, हिंदी भाषा में रेप की अशुद्धियाँ बहुत होती हैं, अधिकांश लोगों के द्वारा हो जाती है, जिससे कि हमारे शब्द का उच्चारण बदल जाता है, उसकी वर्तनी अशुद्ध हो जाती है। तो आइए कुछ उदाहरणों के माध्यम से इसको भी सीखने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, रेप संबंधी जो इन शब्दों में आप अशुद्धियाँ करते हैं, उनको मैं पहले आपको शुद्ध शब्द बताता हूँ। आशीर्वाद, आशीर्वाद तो पढ़ते हैं लेकिन आप लिखते हैं आशीर्वाद। इस प्रकार तीव्र तो आप पढ़ते हैं लेकिन लिखते तीव्र हैं। सामर्थ्य तो आप पढ़ते हैं लेकिन इसको लिखते समय सामर्थ्य लिख देते हैं। कर्मधारय आप निश्चित रूप से शुद्ध पढ़ते हैं लेकिन आप लिखते समय गलती कर देते हैं वर्तनी की और इसे कर्मधारय लिखते हैं, जो कि निश्चित रूप से बिल्कुल गलत है। दोस्तों, इन शब्दों को अच्छी प्रकार से सीखने और बोलने, शुद्ध उच्चारण और शुद्ध वर्तनी सीखने का अभ्यास करें। निश्चित रूप से ये आए हुए शब्द आपके जीवन में बहुत ही उपयोगी सिद्ध होंगे। दोस्तों, आज के इस लेख में मैंने आपको हिंदी भाषा में उच्चारण और वर्तनी संबंधी जो अशुद्धियाँ होती हैं उनको दूर करने का प्रयास किया है और आपको उदाहरणों के माध्यम से समझाने का प्रयास किया है। इनका आप अच्छे प्रकार से अभ्यास करें। निश्चित रूप से आपके जीवन में ये बताए हुए नियम काफ़ी उपयोगी सिद्ध होंगे। दोस्तों, आज इतना ही। आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद।